शरीर के अनचाहे बालों को हटाने का एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आप अंतर महसूस करेंगे। इसके लिए कई बार हम वैक्सिंग का सहारा लेते हैं, थ्रेडिंग करवाते हैं, हेयर रिमूवल क्रीम का इस्तेमाल करते हैं और कई लोग तो रेजर का इस्तेमाल भी करते हैं। लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा गलत है। इससे हमारी त्वचा जो है ना काली पड़ जाती है, हमारी स्किन ख़राब हो जाती है। तो इन सब चीज़ों का इस्तेमाल आप बिल्कुल भी ना करें। जो लोग ज़्यादा वैक्सिंग कराते हैं ना दोस्तों, उनकी स्किन ना बहुत ही जल्दी लूज हो जाती है। तो किस तरह से बिल्कुल नेचुरल तरीके से हम अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर सकते हैं, वही वीडियो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है हल्दी। हल्दी आप अम्बा हल्दी या आमा हल्दी भी ले सकते हैं या किचन की जो नॉर्मल हल्दी है वो भी ले सकते हैं। वैसे स्किन के लिए मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ, जो अम्बा हल्दी होती है या कश्मीरी या कस्तूरी हल्दी, वो सबसे ज़्यादा अच्छी रहती है। ठीक है, कई लोग कई तरह से इसको पुकारते हैं। और इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर लिया है कच्चा दूध। ठीक है, अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप इसकी जगह पर पानी भी ले सकते हैं। कच्चा दूध जो होता है वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, टैनिंग को रिमूव करता है और हमारी स्किन में एक चमक लेके आता है। तो यहाँ पर लगभग दो चम्मच के करीब मैंने कच्चा दूध लिया है और ज़रूरत पड़ेगी तो वापस से हम क्या करेंगे, थोड़ा दूध और ले लेंगे। तो अभी दो चम्मच ही काफ़ी है। इसको लेने के बाद ये जो हल्दी है इसको बढ़िया से क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों अगली चीज़ मैंने ली है यहाँ पर गेहूं का आटा। गेहूं का आटा दोस्तों हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। हमारी स्किन से जितनी भी टैनिंग है उसको भी रिमूव करता है, जितने भी मैल वगैरह है आपकी स्किन के ऊपर जमा हुआ उसको भी बहुत अच्छे से छुड़ाने का काम करता है। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा ले लिया है और जो हमने दूध और हल्दी का घोल तैयार किया था ना, उसके ही अंदर आपको यहाँ पर इसको डाल देना है। इसके बाद दोस्तों अगली जो चीज़ ली है वो ली है मैंने यहाँ पर बेसन। जी हाँ, आप सभी को पता है बेसन हमारी स्किन के लिए क्या करता है, बहुत ही अच्छे से चमक लाता है, गंदगी को ये हटाता है। और आज हम इसको यूज़ करने वाले हैं अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव करने के लिए। तो इस पैक को कैसे बनाना है ध्यान से देखते जाइए और इसको तुरंत करके देखिएगा, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं। तो देखिए आधा चम्मच के करीब मैं यहाँ पर ये जो बेसन है इसको ले लूँगी। इसके बाद अगली चीज़ ली है मैंने यहाँ पर टमाटर। टमाटर की जगह पे आप यहाँ पर नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है, हमारी स्किन में चमक लेके आता है, जितने भी दाग धब्बे हैं उनको भी रिमूव करता है। ठीक है, और जो अनवांटेड हेयर होते हैं उनकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा कम करता है। तो इस तरह से लेने के बाद इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर ये पैक मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा लगभग एक चम्मच के करीब दूध मैं और ऐड करने वाली हूँ और इसको भी बढ़िया से मिक्स कर दूंगी। तो इसका पैक जो हमें बनाना है ना बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा बनाना है ना बहुत ही ज़्यादा पतला बनाना है, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा पैक यहाँ पर रहना चाहिए, मतलब एक चिपचिपापन इसके अंदर रहना चाहिए, ठीक है। अब इसके अंदर हम कोई भी तेल ऐड करेंगे जिससे ये जो पैक है जब हम छुड़ाएंगे तो बहुत ही आसानी से छूट जाए, ठीक है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है कोकोनट ऑयल। आप इसकी जगह पे सरसों का तेल या शुद्ध जो देसी घी होता है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बढ़िया से इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। इसे जब हम पैक अपने चेहरे पर लगाएंगे या अपने हाथों पर लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये छूट जाता है। अगर हम इसको ऐड नहीं करेंगे तो उसे छुड़ाने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होगी और आपको दर्द भी बहुत ज़्यादा होगा, इसलिए हम इसको इसमें ऐड कर रहे हैं। चलिए किस तरह से लगाएंगे और छुड़ाएंगे दिखाती हूँ। बालों की ग्रोथ देखिए जिस डायरेक्शन में हो ना उसी डायरेक्शन में हमें इस पेस्ट को लगाना है। ये देखिए जैसे मेरे हाथ पर इस साइड में आपको दिख रहे होंगे बाल हैं, तो आपको क्या करना है, इसको इसी साइड में लगाना है, ठीक है। मतलब अपोजिट डायरेक्शन में अभी हम इसको लगाएंगे नहीं, हाँ हम इसको अपोजिट डायरेक्शन में ही छोड़ाएंगे, लेकिन लगाना आपको बालों की डायरेक्शन में ही है, ठीक है। बस इस बात को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा और इस पैक को जहाँ के भी आप बाल छुड़ाना चाहते हो अच्छे से आपको लगा देना है। ये देखिए इसकी कोई भी मसाज वगैरह हमें यहाँ नहीं करनी है। दोस्तों बिल्कुल इसी तरह से आप इसे अपने होठों के ऊपर जो हमारे अपर लिप्स पे बाल होते हैं उन्हें भी रिमूव कर सकते हैं, कनपट्टी के पीछे, ठीक है, बाल होते हैं उन्हें भी हटा सकते हैं, जितने भी फेशियल हेयर हैं उनको भी रिमूव कर सकते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, चेहरे पे रेजर चला लेते हैं या फिर चेहरे की भी वैक्सिंग कराते हैं, कटोरी वैक्स कराते हैं, तो कभी भी मत कराइए, इससे बालों की जो ग्रोथ है और ज़्यादा होगी। तो इस पैक को लगाने के बाद इसको ऐसे ही हमें छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए, जब तक ये पैक आधा गीला और आधा सूखा ना रह जाए, मतलब पूरी तरह से इसको नहीं सुखाना है, हल्की सी नमी इसके अंदर रहनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर इस पैक को सूखते हुए लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और हाथ से मैं आपको अगर टच करके दिखाऊं तो आप देख ही सकते हो बिल्कुल भी ये हमारे हाथ पर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह से आधा सूखा हुआ और आधा गीला हमें पैक रखना है। अब देखिए इसको कैसे हम छुड़ाएंगे। अब इसे हम अपोजिट डायरेक्शन में, जो हमारे बाल हैं उनकी अपोजिट डायरेक्शन में छुड़ाएंगे। ये देखिए इससे क्या होगा, ये जो पैक है ना, इसकी जब रगड़ हमारे हाथों के जो बाल हैं उन पर पड़ेगी तो वो सारे के सारे बाल हैं छूट कर इस पैक के अंदर आ जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह से अपर लिप्स के बाल भी छुड़ाने हैं आपको, ठीक है। जितने भी अनवांटेड हेयर हैं सारे के सारे आपके रिमूव हो जाएंगे। और इस पैक को सप्ते में 2-4 बार अगर आपने कर लिया तो आप देखेंगे धीरे-धीरे आपकी उस जगह पर बाल आना ही बंद हो जाएंगे, उनकी ग्रोथ पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए हमेशा दोस्तों नेचुरल चीज़ों का सहारा लीजिए, ठीक है, क्योंकि इनका बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब ज़्यादातर क्या होता है, वैक्सिंग वगैरह कराने से स्किन धीरे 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 बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो जाती है, झुर्रियाँ पड़ना शुरू हो जाती हैं। और आपने देखा होगा कभी-कभी तो ना दाने वगैरह भी निकल आते हैं। और इन सारी चीज़ों का अगर आप यूज़ करोगे तो आपका कलर भी फेयर होगा, अनवांटेड जो हेयर है वो भी अच्छे से रिमूव हो जाएंगे, है ना। जितनी टैनिंग है, जितना मैल है जमा हुआ, वो सब भी रिमूव हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने पूरा पैक यहाँ पर निकाल लिया है और आप हाथों की चमक देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें चमक आ गई है। अभी थोड़ा सा येलो कलर आपको नज़र आ रहा होगा क्योंकि इसमें हमने हल्दी को मिक्स किया है। और यहाँ पर आप देखिए छोटे-छोटे से जो हाथों के बाल हैं वो आपको अच्छे से दिखाई दे रहे होंगे। चलिए मैं आपको यहाँ पर एक दिखाती हूँ। बिल्कुल इसी तरह से आप पैरों की भी जो हेयर होते हैं उनको बहुत अच्छे से रिमूव कर सकते हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आप जब इसको यूज़ करोगे ना तो आपको खुद से पहली बार में ही रिजल्ट दिखाई देगा। ये देखिए हाथों के जो बाल हैं वो अच्छे से आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। तो ये कैमरे में अच्छे से नहीं शो हो पा रहा है, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो आपको अच्छे से दिख पाएगा। चलिए मैं आपको हाथ पर लेकर दिखाती हूँ। तो इस तरह से छोटे-छोटे जितने भी रोए हैं ना वो सारे के सारे इस पैक से खिंचकर आ जाते हैं और धीरे-धीरे उस जगह पे बिल्कुल बाल आना ही बंद हो जाएंगे। आपने देखा होगा ना छोटे बच्चों को इस तरह से पैक लगाया जाता था जब बच्चों का जन्म होता है, तब इस तरह से लोई वगैरह बनाई जाती है और उनके पूरे शरीर पर फैलाई जाती है, जिससे जितने भी रोए होते हैं ना वो सारे झड़कर निकल जाते हैं। और जब वो बच्चा धीरे-धीरे बड़ा होता है तो वो बाल जो है ना बिल्कुल वहीं के वहीं ख़त्म हो जाते हैं, बड़े नहीं होते हैं। ये प्रक्रिया जब बच्चा जन्म लेता है ना तभी से शुरू कर दी जाती है और लगभग 15-20 दिन तक ये रहती है। तो बिल्कुल वही चीज़ मैंने आपके साथ शेयर की है दोस्तों, ज़रूर से आप यूज़ कीजिएगा और आप इसका रिज़ल्ट तो देख ही सकते हैं कितने अच्छे से चमक आई है। बिल्कुल इसी तरह से दोस्तों जितने भी आपके facial हेयर हैं, कनपट्टी के पास जो बाल हैं, ठीक है, किसी लोगों के होंठ के ऊपर बहुत मोटे-मोटे काले-काले से बाल होते हैं, वो सारे के सारे इस पैक से बहुत अच्छे से आप रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए, तो चाहे आप चेहरे पे लगाएं या फिर पैरों में लगाएं, बस आपको अपोजिट डायरेक्शन में ही छुड़ाना है। और जब लगाइएगा तो ध्यान रखिएगा जिधर बालों की ग्रोथ है, मतलब जैसे जैसे बाल हों आपके, सेम उसी तरह से आपको इस पैक को लगाना है। अगर घूमे हुए बाल हैं तो वैसे ही घुमाकर आपको पैक लगाना है, सीधे सीधे बाल हैं तो बिल्कुल सीधा सीधा पैक लगाना है, पर छुड़ाना अपोजिट डायरेक्शन में ही है। ये देखिए इस तरह से मैंने अच्छे से पैक को छुड़ा लिया है। बस इसके बाद नहा लीजिए या फिर चेहरे को धो लीजिए। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो आज की इस वीडियो का एंड करते हैं, कल फिर से मिलते हैं नई रेसिपी, नई रेमेडी और नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। Bye bye everyone and thanks for watching.